दोस्तों, अगर आप भी रोज़ के नाश्ते से कुछ हटकर बनाना चाहते हैं तो आज मैं गेहूँ आटे से ही ऐसा ही आपके लिए एक हेल्दी और साथ में चटपटा नाश्ता लेके आई हूँ जो इन दोनों का कॉम्बिनेशन है। साथ में हेल्दी भी है और चटपटा भी है। बच्चे तो स्पेशली इसके फ़ैन हो जाएँगे। तो चलिए बनाते हैं। तो इस नाश्ते को सबसे पहले बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो कप भरकर गेहूँ का आटा ले लिया है। साथ में मैंने इसमें डाल दिया है एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पर देसी घी। देसी घी अगर ना हो तो आप यहाँ पर दो चम्मच रिफाइंड तेल भी डाल सकते हैं। साथ में स्वाद अनुसार हल्का फुल्का सा मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है। ज़्यादा नमक का इस्तेमाल नहीं करना है और हल्की फुल्की ही मैंने यहाँ पर हाथों से क्रश कर कर अजवाइन डाल दी है। अब सारी चीज़ों को एक बार ऐसे ही रफली हमें मिक्स करना है। हमें इसे ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, बस रफली जैसे मिक्स करते हैं ना कि सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाए, बस इसी तरीके से यहाँ पर ये देखिए सारी चीज़ें हमने मिक्स कर ली हैं। अब यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हमें इसका आटा लगाना है, यानी कि डो लगाना है। रोटी का जैसे हम आटा लगाते हैं ना, वो थोड़ा सा मीडियम होता है, यानी कि ना ज़्यादा टाइट होता है ना ज़्यादा नरम होता है। ये हमें थोड़ा सा टाइट लगाना है आटा, मतलब ये है कि थोड़ा सा सख्त लगाना है। तो पानी का इस्तेमाल आप धीरे-धीरे करें, एकदम से ज़्यादा पानी ना डालें। तो ये देखिए जब हम इस आटे में मुक्की लगा रहे हैं ना तो थोड़ा सा प्रेशर लगेगा, क्योंकि हमने इसको यहाँ पर थोड़ा सा टाइट गूंदा है। मतलब जो हम नॉर्मल रोटी या चपाती के लिए आटा लगाते हैं उससे हमें यहाँ पर टाइट गूंदा है। तो चलिए अब ये आटा लगकर हमारा हो गया है यहाँ पर तैयार। अब इसको हम यहाँ पर थोड़ी सी देर के लिए रेस्ट पे डाल देते हैं। रेस्ट पे इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हमें करना है एक छोटी सी और तैयारी। तो चलिए अब इसे रख देते हैं एक साइड में प्लेट ढककर, और यहाँ पर हम ले लेते हैं एक कप भरकर प्याज। तो यहाँ पर दो बड़ी प्याज मैंने कट किए हैं, आप चाहे तो यहाँ पर कटोरी से भी मेज़रमेंट कर सकते हैं। और आधा कप मैं यहाँ पर ले रही हूँ स्वीट कॉर्न, साथ में डाल रही हूँ मैं यहाँ पर तीखे के लिए एक से दो हरी मिर्ची बारीक कट कर कर। स्वाद अनुसार डालेंगे हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप मिर्च अपने हिसाब से बैलेंस करके डालें। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच ही हम यहाँ पर डालेंगे अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर ना हो तो आप यहाँ पर चाट मसाला या आधा नींबू का जूस भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। बस ये दो तीन मसाले ही जाएँगे, उसके बाद इसको हम यहाँ पर दे देंगे बढ़िया वाला मिक्स। जो मसाले हैं ना वो हमारे प्याज और स्वीट कॉर्न के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। ये फ्रोजन स्वीट कॉर्न है, अगर आपके पास स्वीट कॉर्न ना हो तो आप खाली प्याज से भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। लास्ट में ऊपर से डाल देंगे हम यहाँ पर हरा धनिया पत्ती और दोबारा से यहाँ पर मैंने अच्छे से मिक्स दे दिया है। अब इस स्टफिंग को रखेंगे हम एक साइड में। अब देख लेते हैं अपने आटे को। तो आटा भी अच्छे से इतने टाइम में सेट हो गया है। थोड़ा सा हम इसे और हाथों से मुक्की लगा के और थोड़ा सा इसे सॉफ्ट कर लेंगे, यानी कि जो ये है आटे में जो स्मूथनेस है ना वो अच्छे से आ जाए। तो चलिए अब इसमें से हम तोड़ लेते हैं पेड़ा। तो हमने इसमें से पेड़ा तोड़ लिया है। हमें इसमें से पेड़ा तोड़ना है, थोड़ा जितना बड़ा नींबू होता है ना उसे थोड़ा सा बड़ा तोड़ना है।
और जैसे पूरी बनाने के लिए हम गोला बनाते हैं ना, मतलब कि पेड़ा बनाते हैं, बिल्कुल इसी तरीके से हम यहाँ पर इसको गोल गोल कर लेंगे अच्छे से। सारे डो में से यानी सारे आटे में से हमने यहाँ पर इस तरीके से पेड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसमें से लेंगे इस तरीके से एक पेड़ा। ये काम आप प्लेटफॉर्म पे या चकले पर भी कर सकते हैं या किसी बोर्ड पे भी कर सकते हैं। अब आलू मैशर लेंगे और इस तरीके से हम इसको यहाँ पर दबा देंगे। इसमें आपको बेलन का इस्तेमाल नहीं लगेगा, अगर आप करना चाहते हो तो बेलन से कर सकते हैं, पर ये शॉर्टकट है। अगर आपके पास आलू मैशर है तो आप सीधा इस तरीके से ये नाश्ता बना सकते हैं। इस पेड़े को इस तरीके से आप यहाँ पर दबाएं और जो ये हमने स्टफिंग बनाई थी इसमें हमने नमक ऐड नहीं किया था, क्योंकि नमक ऐड करते तो जो प्याज होता है वो पानी छोड़ देते हैं। साथ के साथ ही आप इसमें नमक ऐड करें, उसके बाद इस मिश्रण को बीच में रखें और इस तरीके से आप नाश्ते को यहाँ पर बना दीजिए। ये देखिए जिस तरीके से मैंने बनाया ना, बिल्कुल इसी तरीके से। बहुत इजी है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। बाज़ार से महंगे महंगे नाश्ते ना लाने के बजाय आप घर पर ही तुरंत इस हेल्दी से नाश्ते को बनाकर छुट्टियों में बच्चों के लिए, बच्चों के टिफ़िन के लिए या सुबह शाम के हल्के फुल्के नाश्ते के लिए इस रेसिपी को आप तैयार कर सकते हैं। और बहुत हेल्दी वर्जन है कि हम इसे गेहूं के आटे से बना रहे हैं और वो भी बिना आलू के इस्तेमाल किए हुए। मेरे पास कमेंट आते हैं कि बिना आलू के कोई रेसिपी बताइए, कोई नाश्ता बताइए, तो आज मैंने ये एक बिना आलू के रेसिपी बताई है जिसे आप बच्चों के लिए बना सकते हैं या बच्चों के लिए क्या घर में सभी के लिए बना लीजिए तो सभी खा सकते हैं, बहुत Tasty बनता है। तो साथ में मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। बस तेल गर्म करते समय हमें ये ध्यान रखना है कि फ्लेम को हमें यहाँ पर लो रखना है, क्योंकि प्योर हमारा गेहूं के आटे से बना नाश्ता है, हमने इसमें कुछ भी ऐसा मिक्स नहीं किया है। अगर आपकी फ्लेम थोड़ी भी मीडियम या हाई होगी तो क्या होगा, गेहूं आटे का नाश्ता है बाहर से पक जाएगा पर अंदर से आटा कच्चा रह जाएगा। तो यहाँ पर लो फ्लेम पर आपको इसको थोड़े से पेशेंस के साथ हल्का फुल्का अलट पलट के यहाँ पर फ्राई करना है। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, बिल्कुल समोसे वाला कलर आया है और देखा जाए तो एक तरीके से samosa ही है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे हरी मिर्ची और चटनी के साथ सर्व किया है। तो है ना बिल्कुल बहुत बढ़िया रेसिपी। अगर आप भी आलू के समोसे अवॉइड करते हैं और बच्चों को samosa देना चाहते हैं तो आप इस तरीके से प्याज और स्वीट कॉर्न के यहाँ पर समोसे बनाकर बच्चों को खिला सकते हैं। और यकीन माने दोस्तों बहुत क्रिस्पी नाश्ता बनता है ये। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसे डिफरेंट रेसिपीज़ के लिए तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.